चारधाम यात्रा के दौरान पिछले सालों में रोडवेज बसों की कई दुर्घटनाएं हो चुकी हैं, जिसे लेकर परिवहन निगम ने इस बार नई योजनाएं बनाई है। परिवहन मंत्री chandan ram das का कहना है कि इस बार कोशिश की जाएगी कि ड्राइवर को पूरा आराम मिले। इसके लिए परिवहन की चेक पोस्ट हाईटेक की गई है। यहां ड्राइवरों के लिए विश्राम और अच्छे खाने की व्यवस्था होगी। इन चेक पोस्टों से ही वाहन चालकों की ड्यूटी भी रिप्लेसमेंट की जाएगी।
इस बार ये अभिनव प्रयास किया है कि हमारे जहाँ जहाँ चेक पोस्ट है, हम नए हाईटेक चेक पोस्ट बना रहे हैं और हम अपने रोडवेज के साथ साथ हम अपने ड्राइवरों के लिए विश्राम स्थल बना रहे हैं, जहाँ ड्राइवरों को रखेंगे, उनकी विश्राम की व्यवस्था, उनके खाने पीने की व्यवस्था, उनके रिप्लेसमेंट की व्यवस्था भी करेंगे। क्योंकि जब तक ड्राइवर को रेस्ट नहीं मिलेगा, अगर वो लगातार रूट पर चलेगा तो दुर्घटनाएं होने की संभावनाएं प्रबल होती है। इसलिए हम एक दिन का प्रशिक्षण भी दे रहे हैं।
22 अप्रैल से चारधाम यात्रा का आगाज होने जा रहा है, जिसको लेकर सरकार पूरी तरह से तैयारियों में जुटी हुई है। रुड़की ARTO कार्यालय में चारधाम यात्रा पर जाने वाले कमर्शियल वाहनों की ग्रीन कार्ड की व्यवस्था शुरू कर दी गई है। उत्तराखंड में बॉर्डर पर एंट्री करने वाले वाहनों के ग्रीन पास बनाने का काम शुरू कर दिया गया है। वाहनों की फिटनेस और जांच पड़ताल के बाद ही ग्रीन कार्ड के साथ ही ट्रिप कार्ड भी मिल जाएगा।
परिवहन विभाग की पूरी तैयारी है और जो भी व्यक्ति यहाँ पे आना चाहता है, जो भी कॉमर्शियल वाहन से आएंगे तो उनको ग्रीन कार्ड बनाना अनिवार्य है, जो कहीं भी किसी भी ऑफिस से बनाया जा सकता है। और जितनी बार आप अपना चक्कर लगाएंगे तो उसमें एक ट्रिप कार्ड भी बनाना कंपलसरी रहेगा। तो अभी तक हमें जो दिशा निर्देश हैं वो ग्रीन कार्ड के लिए हैं।
देहरादून के नशा मुक्ति केंद्र यात्रा का केंद्र बनकर रह गया है। मंगलवार की सुबह दून के आराध्या नशा मुक्ति केंद्र में एक युवक की मौत हो गई और केंद्र संचालक युवक का शव उसके घर के बाहर छोड़कर फरार हो गए। इससे पहले भी इस तरह की कई घटनाएं देहरादून के नशा मुक्ति केंद्र में हो चुकी है।
मौत बांट रहे नशा मुक्ति केंद्र। नशा मुक्ति केंद्र में एक के बाद एक मौत। आखिरकार नशा मुक्ति केंद्रों में हो क्या रहा है? क्या नशा मुक्ति केंद्र मनमानी पर उतर आए हैं? ये तस्वीरें कुछ रोज पहले की हैं, जब देहरादून में एक नशा मुक्ति केंद्र में युवक की मौत पर हंगामा हो गया था। आरोप है कि सिद्धू को बुरी तरह पीटा गया, जिससे उसकी मौत हो गई। देहरादून के नशा मुक्ति केंद्रों में मौत का ये पहला मामला नहीं है, इसलिए अब उत्तराखंड के नशा मुक्ति केंद्र कटघरे में खड़े हो गए हैं। 5 अगस्त 2021 को दून के नशा मुक्ति केंद्र में भर्ती युवती के साथ दुष्कर्म की घटना हुई। 23 अगस्त 2021 को परिवर्तन नशा मुक्ति केंद्र से 12 युवक भाग गए, जबकि 17 सितंबर 2022 को केंद्र के बाथरूम में युवक का शव लटका मिला। 12 अक्टूबर 2022 को वसंत विहार नशा मुक्ति केंद्र से 10 लोग फरार हो गए, जबकि 24 अक्टूबर 2021 को नशा मुक्ति केंद्र में एक युवक की मौत हो गई। 20 मार्च 2023 को नया सवेरा नशा मुक्ति केंद्र में युवक की मौत का मामला सामने आया।
देहरादून के नशा मुक्ति केंद्र अपराध के अड्डे बन चुके हैं। इन नशा मुक्ति केंद्रों में भर्ती मरीजों को यातनाएं दी जाती हैं, उनके साथ मार पिटाई होती है और उनकी मौत हो जाती है। इस तरीके के कई मामले देहरादून के नशा मुक्ति केंद्रों से उजागर हो चुके हैं। यहां तक कि क्लेमेंट टाउन में एक युवती ने नशा मुक्ति केंद्र संचालक पर उसके साथ दुष्कर्म का भी आरोप लगाया था।
नशा मुक्ति केंद्रों में एक के बाद एक घटनाएं हो रही हैं, मगर पुलिस की कार्रवाई सिर्फ रिपोर्ट लिखने तक ही सीमित है।
यदि मारपीट इत्यादि से डेथ हुई है तो उसमें FIR वगैरह की जानी चाहिए और सारे जितने भी नशा मुक्ति केंद्र है उसकी सूची वगैरह करा लें, उनसे उनके परिपत्र वगैरह इत्यादि ज़रूर चेक करा लें। इसके लिए एक अलग से दिशा निर्देश जारी कर रहा हूँ मैं।
नशा मुक्ति केंद्र में उन लोगों को भेजा जाता है जिन्हें नशे की लत होती है, मगर ये कोई नहीं चाहेगा कि नशा मुक्ति केंद्र में उनके अपने घर वापस ही न लौटे। मगर ये घटनाएं साफ करती हैं कि राजधानी के नशा मुक्ति केंद्र यातना गृह बन चुके हैं। पुलिस और प्रशासन इस पर मौन है। ऐसे में सवाल है कि ऐसे नशा मुक्ति केंद्रों पर कार्रवाई करेगा कौन?
कुल मिलाकर कोई जिम्मेदारियां तय नहीं हुई हैं और यही वजह है कि लगातार इस तरीके के बड़े अपराध नशा मुक्ति केंद्रों में देखने को मिल रहे हैं। सहयोगी क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ रवि कैंथोरा, ABP Ganga, Dehradun.
और अब बात कोटद्वार की, जहां शराब की दुकान का विरोध हो रहा है। दुर्गापुरी इलाके में शराब की दुकान के विरोध में महिलाओं ने प्रदर्शन किया। महिलाओं की मांग है कि इस इलाके से शराब की दुकान को दूसरी जगह पर शिफ्ट करना चाहिए। महिलाओं का कहना है कि शराब की दुकान के पास सरकारी विद्यालय, 2 बैंक और धार्मिक स्थल है। शराब की दुकान खोलने से इस क्षेत्र का माहौल खराब होगा।
उपस्थित मेरी बहनें यहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में मातृ शक्ति पहुंची है। थोड़ा सा ये माता की, भारत माता की।
हमारे बच्चे श्रवण कुमार और जो इस चौराहे के जो 2-3 दलाल हैं।
उधर कुमाऊं कमिश्नर दीपक रावत ने हल्द्वानी में खस्ताहाल सड़कों का निरीक्षण किया। इस दौरान दीपक रावत ने सड़कों की खस्ताहाल स्थिति को लेकर अधिकारियों को फटकार भी लगाई है। सड़क पर हो रहे जल भराव को लेकर दीपक रावत ने संबंधित विभाग को फटकार लगाई।
पूरी जो नए सिरे से रोड बननी है, ये चार इसके बेसिकली कंपोनेंट्स हैं, जिसमें से बिजली वालों का UPCL का काम पहले ही हो चुका है। जल संस्थान का वर्तमान में चल रहा है, जिसमें लीकेजेस भी हैं और जो ठीक से इसका कॉम्पैक्शन होना था वो भी नहीं किया गया है। उनको निर्देश दिए गए हैं कि आज ही ये जो लीकेजेस हैं इसको सब रिपेयर कर दें और साथ ही साथ जो कॉम्पैक्शन उनको करना चाहिए था सड़क का, जो ऐसे ही छोड़ दिया इन्होंने, उसको भी ये सुनिश्चित कराएं।
आज बैशाखी स्नान है। इस मौके पर हरिद्वार में हर की पैड़ी पर स्नान करने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ रही है। जिला प्रशासन ने स्नान पर्व को लेकर पूरे मेले क्षेत्र को 15 सुपर जोन और 39 सेक्टर में बांटा है। साथ ही 900 पुलिस जवान की तैनाती की गई है और इसके साथ 8 कंपनी PSC की तैनात की गई है। कोरोना के खतरे को देखते हुए जिला प्रशासन की तरफ से गाइडलाइन भी जारी की जा रही है और श्रद्धालुओं से भी जिला प्रशासन अपील कर रहा है कि मास्क लगाकर रखें।
मुझे मौका मिला बैसाखी पे नहाने के लिए, स्नान करने के लिए, बहुत सुख शांति मिली। यहाँ हमारी ड्यूटी भी रहती थी कावड़ में, कुंभ में, हमेशा यहाँ आते रहते थे। आज अलग ही नज़ारा है यहाँ का।
ऐसे तो देखा जाए तो स्वर्ण दान का सबसे महत्व है, फिर रजत दान है, फिर ताम्र दान है, फिर चावल का दान है और वापस खीर का दान है। खीर का दान है। उसी दिन से प्याऊ लगाए जाते हैं। हमारे देश में एक परंपरा है कि उसी दिन से, बैसाखी से ही जो बड़े बड़े दानी लोग हैं वो आश्रमों में, मठों में और सामूहिक जगहों पर वो प्याऊ लगा करके सामान्य जल भी पिलाते हैं, शरबत भी पिलाते हैं।
बैसाखी पर्व पर विकासनगर के जनजातीय क्षेत्र जौनसार में बिस्सू पर्व की शुरुआत हो गई है। इस पर्व को लेकर जौनसार के लोगों में काफी उत्साह है। लोग सुबह उठते ही बुरांश के फूल लेकर अपने इष्ट देव के पास पहुंचते हैं और उनकी आराधना करते हैं। जौनसार क्षेत्र में अब 3 दिन तक बिस्सू पर्व उत्साह से मनाया जाएगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।